पशूओं के लिए हरे शार जिसे शायलेज भी कहा जाता ऐ साइलेज अधिकांसda है मछहे पके वे हरे चारे और मक्का दाना का मिश्रन है नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं फार्म टोक और मैं जैपाल सिंग राठोड आज मैं आपको साइलेज इसकी उप्योगिता और यह कहां पर मिलेगा किस तरीके से आपको उपलब दोगा यह कम्प्लीट जानकारी दूँगा अगर आज आप इस चैनल पर नही जाता है जिसे इंग्लिस में साइलेज भी का जाता है यह फर्मेंटेड मंक का जो आजमा पश्वों का वसुदारने में साथी दूद के उत्पादन में वर्दी में काफी सायक है दूद में जो आपको अपडाउन देखने को मिलते हैं जो दूद पसू तेजी से घटा जात जो पशू आ रहा है उसकी लागत गड़ जाएगी इसका कारण यह रहेगा कि उसकी मातरा आपको कम देनी पड़ेगी क्योंकि 28-33% तक मक्का के दाने इस साइलेज के अंदर मिक्स होते हैं जो नुट्रिशन वेल्यू को बढ़ा देते हैं जो हरा चारा है उससे अधिक है इसकी मैं आपको इतनी उप्योग्यता इसलिए बता रहा हूं क्योंकि पशू पालकों के लिए अभी पशू पालन काफी महंगा हो गया है पसू फीड हरा चारा और सुखा बूसा इतना महंगा हो गया है कि वह उनको पूर्ती करना काफी मुश्किल हो गया है ऐसी स्थित में पशु पालग नहीं होते हैं कि वह अच्छे क्वालिटी का साइलेज बना पाएं और उनके द्वारा बनाया गया साइलेज काफी जगह पर देखने को मिलता है कि जल्दी खराब हो याता है इसलिए मैं आप को आज इस वीडियो में साइलेज आपको कहां से मिले और किस क्वालिटी का मिलेगा वह भी पूबलेट जीरो नाइड यह नंबर और एडर्स मापको स्क्रीन पर भी मेंचन कर रहा हूं आप यहां से भी से नोट कर सकते हैं जो इस उपलब्द कर वाते हैं बेतरे इन उत्तम क्वालिटी की मशीनों द्वार अन्यर्मित रहता है साथ ही जो इसकी क्वालिटी है उसके सा पैकिंग काफी अच्छी शांदार होती है जिसकी वजह से इसकी जो लाइफ साइकिल है वह लगबग 10 से लेकर 14 मेने तक की हो जाती है ऐसी स्थिती में पशुपालकों के लिए काफी उचित रहता है कि सस्ती कीमत में साइलेज ऐसा आपको मिले जो आप सूखे बूशे इत पैकिंग इसका प्राइज पर केजी चार रुपे असी पैसे है साथी संख किलोग्राम की पैकिंग वह 5 उरुपे पर किलोग्राम है आपको यह ट्रांसपोर्टेशन चार्ज अलग से देना होगा आसा है वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद है